गुड इवनिंग, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Parivartan the school पे। सबसे पहले तो आप लोग मुझे माफ़ कर दीजिएगा जितने भी स्टूडेंट हैं, क्योंकि मैंने वादा किया था आप लोगों से कि प्रत्येक दिन आपके YouTube channel पे 3 बजे से लेकर 6 बजे के बीच में वीडियो आ जाएगा, अपलोड हो जाएगा। लेकिन अपनी निजी व्यस्तता के कारण और चूँकि जब विद्यालय में छुट्टी हो गई है तो मेरे घर के भी जितने भी सदस्य हैं सबको लगता है कि अभी तो छुट्टी में है, तो कोई लोग बुला लेते हैं तो मैं चला जाता हूँ। आज फिर से, कल भी एक बच्चे का कमेंट आया था, सर अभी तक वीडियो नहीं आया है, व्हाट्सएप पे कमेंट आया था। तो कल मैं एक कवि सम्मेलन में था और मैंने एक कवि सम्मेलन का वीडियो भी डाला। आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें। और वो भारत के बिल्कुल विख्यात कवियों में से एक वीर रस के कवि थे, जिनका वीडियो मैंने कल डाला था तकरीबन 11 बजे रात में। क्योंकि मैं कल कवि सम्मेलन में था, दैनिक जागरण बिहार शरीफ की ओर से कल बिहार शरीफ के एक सुगरा हाई स्कूल के मैदान में कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसमें मुझे इन्विटेशन था, तो मैंने गया और मैंने सोचा क्यों ना बच्चों को कवियों के बारे में बताया जाए और कवि का एक पूरा पाठ ही बच्चों को सुनाया जाए। और मैंने उनका जो हमारे प्रख्यात मिश्रा हैं, जो वीर रस के भारत के महान कवि हैं, उनसे मैंने मिला भी और उनसे बताया भी कि मैं अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आपका। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, अब मैं स्ट्राइक आने नहीं दूंगा। तो मैंने वीडियो अपलोड कर दिया। आप लोग देखें और सुनें, उनको समझें, बहुत महान कवि हैं वो। खैर, आप लोग मुझे इसलिए माफ़ करेंगे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि आपको शाम में 3 बजे से लेकर 6 बजे के बीच में वीडियो बिल्कुल अपलोड हो जाएगा, लेकिन बहुत सारे कारण, बहुत सारी समस्याओं के कारण आज वीडियो आपका अपलोड नहीं हो पाया 3 बजे से 6 बजे के बीच में। और ये वीडियो जो है आपको <laughs> 9 बजे मिल रहा है, सो इसलिए आप लोग मुझे माफ़ करेंगे, बिल्कुल सॉरी अगेन एंड अगेन। थोड़ा पिंपल्स भी आ गए हमारे चेहरे पे, क्योंकि गर्मी का मौसम बहुत ज़्यादा है और आशा करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे, क्योंकि ये गर्मी का मौसम है तो गर्मी ही लगेगा और गर्मी में आपको बचना है। बहुत सारे पिंपल्स हमारे चेहरे पर आ गए हैं, कुछ बच्चे होंगे आपके चेहरे पर पिंपल्स ना आ जाए, इसके लिए आप अपना सुरक्षा का ख्याल रखिएगा, अपने पेरेंट्स के साथ, अपने माता पिता के साथ, जो भी आपके घर में है उनसे सलाह लेते रहिए कि ऐसा क्या करें जिससे गर्मी से बचा जा सके। खैर, आज हम लोग वीडियो में बात करेंगे, जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे होंगे या आप जो पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, आशा करते हैं कि आपके बच्चे का होमवर्क बन रहा होगा। और आपके बच्चे होमवर्क बना रहे होंगे, चूँकि इस समय की अपनी सीमा है और वो समय एक दिन एक दिन ख़त्म हो जाएगा, तो आपको डेली के हिसाब से होमवर्क बनाना पड़ेगा। उससे पहले मुझे एक बात याद आया कि एक दीपा कुमारी के नाम से कोई कमेंट आया था कि सर मुझे स्कूल का एड्रेस बताइए। तो मैंने उनको ये लिख कर दिया है कि आप स्कूल का एड्रेस यूट्यूब चैनल पर ही चेक कर सकते हैं। वैसे ये स्कूल बेनार मोड़ पे है। मैं आपको बता दूं एड्रेस, यदि दीपा कुमारी जी आप जो कमेंट किए थे आप देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो मैं बता देता हूँ ये विद्यालय नालंदा जिले के अस्थामा प्रखंड में है और ये बेनार मोड़, जहाँ से एक साइड बिंदकी रोड जाती है, एक साइड बरबीघा शेखपुरा की रोड जाती है और एक साइड बिहार की ओर चली जाती है। बस वही बेनार मोड़ है, वहीं पे हमारा स्कूल है। वैसे आप स्कूल का जो लोकेशन है आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से निकाल सकते हैं, वहाँ क्लिक करिएगा, लोकेशन का ऑप्शन दिया हुआ है, मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है, फेसबुक का लिंक भी दिया हुआ है, आप चाहें तो वहाँ से भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइएगा और वहाँ अबाउट में भी जाकर हमारा पूरा फुल एड्रेस निकाल सकते हैं। आपको कहीं किसी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके अलावा पूरा लोकेशन ही हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, लोकेशन पर क्लिक करेंगे आपका पूरा स्कूल का लोकेशन आ जाएगा। खैर, मैं बात कर रहा था कि आप सभी बच्चे जिन्हें होमवर्क मिला था, हालांकि कुछ बच्चे ऐसे हैं, मैं आपको बता दूं, मुझे बोलने में शर्म आ रही है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका होमवर्क अभी तक नहीं गया है। मैं क्या करूं, ना तो बच्चे को कोई टेंशन है ना उनके घर वाले को कोई टेंशन है। बिल्कुल ख़राब लगता है बोलने में, परंतु जिनका भी अभी तक होमवर्क नहीं गया, चाहे वो नर्सरी LKG UKG के बच्चे हों या फिर क्लास 1 to 7 के बच्चे हों, कृपया कर होमवर्क ले जाएं और विद्यालय आप आइएगा तो आपका होमवर्क चेक किया जाएगा। मैं ये नहीं सुनूंगा या आपके टीचर्स ये नहीं सुनेंगे कि सर हमारा होमवर्क नहीं लेकर, मेरा होमवर्क हमारे पेरेंट्स लेकर नहीं गए। मैं एक बात और बता दूं, एक बच्ची है, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उस बच्ची का होमवर्क 2 बार दिया गया। एक बार उन्होंने बोला कि उनके पेरेंट्स फ़ोन किए कि सर जो आप होमवर्क दिए थे वो किसी कारणवश यहाँ पानी में चला गया और पानी में गल गया। तो विद्यालय की ओर से फिर से उनको एक बार और होमवर्क प्रोवाइड करवाया गया। फिर सेकेंड टाइम फिर फ़ोन आया कि सर इस बार छत पर से उड़ गया। हमें ये समझ में नहीं आ रही कि ऐसा बेवकूफ़ी है, आपको होमवर्क मिला है रखने के लिए तो आप छत पे रख दोगे या पानी में डाल दोगे तो दिक्कत हो जाएगी। और कोई एक वो दोनों <clears throat> जो सिचुएशन है वो एक ही स्टूडेंट के साथ हुआ, तो ऐसा आपके साथ ना हो जाए, आपके साथ ये घटना ना घट जाए, इसके लिए आपको होमवर्क अपने साथ रखना है। साथ ही साथ यदि आपको लगे कि वो जो पेपर आपको मिला है वो जमा करना है, आपको मालूम होगा कि वो जमा हो जाएगा विद्यालय में, तो आपको लगे कि वो फट जाएगा तो उसको आप कहीं रख दीजिए। और विद्यालय के यूट्यूब चैनल पर एक और वीडियो अपलोड हुआ था, मैं उसका भी जो लिंक होगा वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा इन स्क्रीन पर आपको वीडियो का लोकेशन मिल जाएगा, उस पर जाकर क्लिक करेंगे तो वहाँ पूरा आपको डाटा डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। तो वहाँ से भी डाटा डाउनलोड करके आप मोबाइल से होमवर्क बना सकते हो। और बाकी वो वाला जो आपका पेज वाला होमवर्क है उसको आप कहीं रख दीजिए, फिर से चूंकि उसको जमा करना है नाम और रोल नंबर लिखने के बाद।
आशा करते हैं कि आप लोग का होमवर्क बहुत अच्छा तरीका से बन रहा होगा। आप लोग डेली होमवर्क कर रहे होंगे 2 से 3 घंटा, बिल्कुल 3 से 4 घंटे आप लोग करेंगे ना अच्छे से मेहनत, तो आपका होमवर्क बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि छुट्टी भी मिली है 16 दिनों की। इसके अलावा हिंदी राइटिंग, इंग्लिश राइटिंग आपको करते रहना है। जो आपका कुछ प्रोजेक्ट मिला है वो तो आपको रेगुलर करना पड़ेगा, क्योंकि वो एक दिन का चीज़ है नहीं कि आप एक दिन में कर लेंगे। कुछ बच्चे का ये भी फ़ोन आया कि सर होमवर्क बहुत ज़्यादा मिला, हालांकि उनके पेरेंट्स का फ़ोन आया, सॉरी मैंने बच्चा बोल दिया कि होमवर्क बहुत ज़्यादा मिल गया। तो बहुत ज़्यादा होमवर्क नहीं है, क्योंकि बच्चे विद्यालय में 7 से 8 घंटे की पढ़ाई करते हैं, 6 से 7 घंटे की पढ़ाई करते हैं, और घर में आपको 3 से 4 घंटा ही करना है, उसमें ही आपका होमवर्क कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग राइटिंग डेली लिखें, क्योंकि डेली के हिसाब से आपका राइटिंग चेक होगा। इसके अलावा जो आपको होमवर्क मिला है पेज में या फिर आपको जो कॉपी में नर्सरी LKG UKG के बच्चों को मिला है, आप भी अपना होमवर्क क्लियर करके आए। और जो भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, आपसे भी हाथ जोड़कर विनती है कि अपने बच्चों का होमवर्क करने में उसकी मदद करें। मैं फिर से बता रहा हूँ कि उनका होमवर्क उन्हीं को करने दें, आप ना कर दें, आप उनकी सिर्फ मदद करें उनको करने में। और अभी आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं, या कहीं भी जहाँ भी आपको प्रॉब्लम लगे वहाँ कमेंट कर सकते हैं। मैं आपको फिर से उसके बारे में वीडियो बनाकर डालूंगा, और आपको जो भी प्रॉब्लम आए कमेंट करिए, मैं वीडियो बनाऊंगा और उसको अपलोड कर दूंगा आपके अपनी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। आप इस वीडियो को देख लेंगे और आपको समझने में तकलीफ नहीं होगी। तो फिर से सॉरी, क्योंकि मैंने जो आपका वादा किया था मैंने वादा तोड़ दिया कि 3 से 6 के बीच में वीडियो अपलोड होगा। कल एक बच्चे का कमेंट भी आ गया था व्हाट्सएप पर कि सर वीडियो अभी तक अपलोड नहीं हुआ, तो मैंने उनसे भी माफ़ी मांग लिया है। हालांकि फिर से आप लोग हमें माफ़ कर देंगे और आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको आपके होमवर्क करने में आपको मदद करेगा। और वीडियो यदि अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा गुड वाला। तो आप तब तक ये अपना होमवर्क करते रहिए, और हम लोग कल मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में एक नई ऊर्जा और कहानी के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।